हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग आसान शब्दों में Ascitis को जानने वाले हैं, जिसे हिंदी में जलोदर कहा जाता है। आम भाषा में समझे तो हमारे पेट का इस तरीके से फूल जाने को Ascitis कहा जाता है और इसके होने के पीछे कारण यह होता है कि लीवर डिजीज की लास्ट स्टेज में पेरिटोनियम केविटी में पानी भर जाता है। पेरिटोनियम केविटी को अगर समझे तो इस इमेज में यह जो एरिया आपको दिखाई जा रही है, इसी एरिया को, इस जगह को ही पेरिटोनियम केविटी कहा जाता है और इसी में लिक्विड या पानी भर जाना Ascitis कहते हैं, जो कि आपको इस तरह देखने को मिलता है। इसी में पानी भर जाने के कारण हमारा पेट इस तरह से फूल जाता है। यह लिक्विड लगभग दोस्तों दो लीटर से ज्यादा हो तब पता चलता है। और हाँ दोस्तों, इस बात का आपको ध्यान रहे कि अगर Ascitis में साइरोसिस ऑफ लीवर अथवा ब्लड इन्फेक्शन हो तो पेरिटोनियम केविटी तथा पाँव में यानी कि हमारे लेग्स में एक साथ स्वेलिंग होती है, यानी कि साइरोसिस होने पर पेट और पाँव दोनों साथ में फूल जाते हैं। लेकिन अगर कोई दूसरी कारण से Ascitis हुआ हो तो पहले पैरों में स्वेलिंग आती है तथा बाद में हमारे इस पेरिटोनियम केविटी में स्वेलिंग आती है। इस बात को आप जरूर ध्यान में रखिएगा दोस्तों, क्योंकि यह इंपॉर्टेंट है। Ascitis होने के कारण को देखें तो वो है लीवर डिजीज, यानी कि हमारे लीवर में कोई समस्या हो तो इस तरह की दिक्कत आपको देखने को मिल सकती है। किडनी डिजीज होने पर भी Ascitis जैसी प्रॉब्लम आपको देखने को मिल सकती है। मालन्यूट्रिशन होने पर, कंजेस्टिव हार्ट फेलियर होने पर, पनक्रियाज, स्प्लीन व बाइल डिजीज में प्रॉब्लम होने पर Ascitis जैसी प्रॉब्लम हो सकती है। इन कारणों की वजह से दोस्तों जलोदर जैसी दिक्कत आपको देखने को मिलती है। सबका आप स्क्रीनशॉट जरूर लेते हुए चले दोस्तों, ताकि आपका नोट्स बनता चले। अब जानते हैं Ascitis होने पर आपको क्या-क्या साइन एंड सिम्टम देखने को मिलते हैं। तो वो है डिसयूरिया, यानी कि पेशाब करने के दौरान बहुत ज्यादा दर्द होना, कॉन्स्टिपेशन यानी कि कब्ज, टेकीकार्डिया यानी कि हमारे दिल की धड़कन का बढ़ जाना, वेट गेन चलने फिरने में परेशानी आना, सांस लेने में कठिनाई होना, ये सब सारे सिम्टम आपको Ascitis के पेशेंट में देखने को मिलते हैं। अब जानते हैं Ascitis के ट्रीटमेंट में कौन-कौन सी दवा यूज में लाई जाती है। तो वो है एल्डेक्टोन 100 टैबलेट, जिसका कॉम्पोजिशन स्पाइरोनोलैक्टोन होता है और यह एक डायूरेटिक Medicine है दोस्तों, यानी कि एक ऐसी दवा जो हमारे बॉडी में जमा एक्सेस वाटर फ्लूइड को बाहर निकालने का काम करता है। हमारे बॉडी में एक्सेस वाटर के कारण सूजन हो जाने पर उसे ठीक करने का काम करता है।
यह हमारे हार्ट, किडनी या लीवर रोग से संबंधित सूजन को भी कम करता है। यह काफी अच्छी दवा है दोस्तों, जो आपको अपने एल्डेक्टोन ब्रांड के नाम से मिल जाती है। इस टैबलेट को रोजाना एक गोली खानी होती है या इस टैबलेट की जगह लैक्सिस 40 के नाम से टैबलेट आती है, जो काफी फेमस है अपने लैक्सिस के नाम से, जिसका कॉम्पोजिशन फ्रूसेमाइड होता है और यह भी एक डायूरेटिक Medicine है दोस्तों। और इस टैबलेट को रोजाना दो गोली सुबह शाम खानी होती है। पोटेशियम कम हो तो सिरप कीलाइट, जिसका कॉम्पोजिशन पोटेशियम क्लोराइड होता है, एक चम्मच सुबह दोपहर शाम लेना चाहिए। कैप्सूल लिवोजेन, जो तब लेते हैं जब हमारे बॉडी में खून और फोलिक एसिड की कमी हो। इस कैप्सूल को दोस्तों दो कैप्सूल दिन में तीन बार लेना होता है। टैबलेट डिटाइड, जिसका यूज हाई ब्लड प्रेशर में करते हैं। यह टैबलेट दोस्तों हमारे बॉडी में एक्सेस फ्लूइड लेवल को कम करता है और साथ ही साथ हमारे बॉडी में पोटेशियम लेवल को बैलेंस बनाए रखता है। इस टैबलेट को दोस्तों एक गोली सुबह दोपहर शाम खानी होती है। लिक्विड पुनर्नवरिष्ट दो चम्मच सुबह दोपहर शाम खानी होती है। इसका इस्तेमाल दोस्तों liver disorder, jaundice, anaemia, gout, heart disease, oedema, kidney failure and gastrointestinal disease में करते हैं, जो आपको इस तरह की मिल जाती है। इंजेक्शन न्यूरोप्लेक्स वन एम एल मांसपेशियों में लगाई जाती है। टैबलेट लिव 52 दो गोली सुबह दोपहर शाम खानी चाहिए। इसके साथ ही दोस्तों Ascitis फ्लूइड की टैपिंग जारी रखनी चाहिए, जैसे कि साल्ट फ्री डाइट देनी चाहिए, फ्लूइड नहीं देना चाहिए, ओरल फ्लूइड भी नहीं देना चाहिए, अल्कोहल रोकना चाहिए। इन सारी बातों का ध्यान रखना चाहिए Ascitis के पेशेंट को। होप सो आप समझ गए होंगे कि Ascitis होता क्या है। कुछ भी डाउट रहे तो आप कमेंट में जरूर पूछें। मिलते हैं अब आपसे नेक्स्ट वीडियो में।